हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, जो है गुरुत्वाकर्षण। तो गुरुत्वाकर्षण किसे कहते हैं, तो इसका परिभाषा देखेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि गुरुत्वाकर्षण बल किसे कहते हैं, इसका भी परिभाषा देखेंगे और बहुत ही आसानी से आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो सबसे पहले यदि हम गुरुत्वाकर्षण के बारे में देखें कि गुरुत्वाकर्षण या इसे हम क्या कहते हैं, ग्रेविटेशन कहते हैं। तो गुरुत्वाकर्षण का सबसे पहले यदि हम परिभाषा पे बात करें तो हम ऐसे कहानी की तरफ से सुने हुए हैं कि न्यूटन जब क्या थे, पेड़ के नीचे बैठे हुए थे, तो वो क्या हो गया, वो सेब के पेड़ के नीचे बैठे हुए थे, तो सेब क्या हुआ, नीचे की ओर गिरा। तो जब गिरा तो उन्होंने सोचा कि भैया सेब नीचे ही क्यों गिरा, या कोई भी वस्तु जब हम ऊपर की ओर फेंकते हैं तो नीचे ही क्यों गिरता है। और वहाँ पर उन्होंने प्रयोग किया और उन्होंने प्रयोगों द्वारा उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि जिस पिंडों में द्रव्यमान होता है, वेट होता है, जिस पिंडों में मास होता है, उस पिंड में आकर्षण करने की क्षमता होती है। ठीक है, तो उस क्षमता को ही हम गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। तो यहाँ पे हम डेफिनेशन क्या कहेंगे, डेफिनेशन यही कहेंगे कि ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड जिसमें द्रव्यमान होता है, तो उसके द्रव्यमान के कारण वो जिन वस्तुओं को या उसके द्रव्यमान के कारण वो एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित करती है, तो आकर्षण के इस गुण को ही हम ग्रेविटेशन कहते हैं या गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। तो भैया आपको तो बहुत ही बड़ा लगा होगा। तो यहाँ से हम डेफिनेशन सीक्वेंस में ऐसे कहेंगे कि ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड अपने द्रव्यमान के कारण एक दूसरे को जिस एक दूसरे को आकर्षण करती है, तो आकर्षण के इस गुण को हम गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। तो यहाँ पे मैं डेफिनेशन लिख रहा हूँ, यहाँ पे समझिए और उसके बाद मैं समझाऊंगा। तो कहा यह जाता है कि ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड अपने द्रव्यमान के कारण एक दूसरे को अपने ओर आकर्षित करती है, तो आकर्षण के इस गुण को gurutvakarshan कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने डेफिनेशन लिख दिया है। डेफिनेशन में यही बताया गया है कि कोई भी पिंड है, कोई भी पिंड क्या करता है, कोई भी पिंड है जिसमें द्रव्यमान है, तो वो पिंडों में जब द्रव्यमान होगा तो उस द्रव्यमान के कारण ही वो एक दूसरे को क्या करेगा, अपनी ओर आकर्षण करेगा। ठीक है, तो आकर्षण करेगा, तो इस आकर्षण के गुण को ही, गुण को ही क्या कहते हैं, हम ग्रेविटेशन कहते हैं। तो हम क्या कह रहे हैं कि किसी पिंडों में, मतलब ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड के अपने द्रव्यमान के कारण वो एक दूसरे को आकर्षित करती है, तो आकर्षण के इस गुण को ही हम क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। तो आशा करते हैं आपको गुरुत्वाकर्षण का डेफिनेशन समझ में आ गया होगा। तो अब बात करते हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, मतलब ग्रेविटेशन फोर्स क्या होता है, इसके बारे में भी डिस्कस कर रहे हैं। तो याद रखेंगे दोस्तों, जब कोई भी पिंड है, ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड अपने द्रव्यमान के कारण एक दूसरे को आकर्षित करती है, तो एक दूसरे को जब आकर्षित कर रही है तो वहां पर जो फोर्स लगेगा, आकर्षण करने पर जो बल लगेगा, उस बल को ही हम ग्रेविटेशन फोर्स कहते हैं। तो हम क्या कहेंगे कि ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड अपने द्रव्यमान के कारण एक दूसरे को जिस बल से आकर्षित करती है, आकर्षण करती है, उस बल को हम ग्रेविटेशन फोर्स कहते हैं, अर्थात गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो यहाँ पे मैं डेफिनेशन लिख दे रहा हूँ, सबसे पहले इसको मैं मिटका दे रहा हूँ, ठीक है, उसके बाद हम समझाते हैं इसको अच्छे से। तो हम डेफिनेशन क्या लिखेंगे, गुरुत्वाकर्षण बल, या इसे हम क्या कहते हैं, ग्रेविटेशन फोर्स कहते हैं। तो भैया ग्रेविटेशन फोर्स या गुरुत्वाकर्षण बल का डेफिनेशन हमने क्या बताया, बताया यही कि ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड अपने द्रव्यमान के कारण एक दूसरे को जिस बल से अपनी ओर आकर्षित करती है या करता है, उस बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने बोल दिया कि ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड अपने द्रव्यमान के कारण, ठीक है, मान लेते हैं एम वन पिंड है, एम टू ये पिंड है, ठीक है, तो ये जो पिंड है इन दोनों पिंडों के द्रव्यमान के कारण ये एक दूसरे को क्या करती हैं, आकर्षित करती हैं। तो आकर्षण करने पर जो आकर्षण करने में जो बल लगता है उस बल को हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो यही ना कहा कि ब्रह्मांड में स्थित प्रत्येक पिंड अपने द्रव्यमान के कारण एक दूसरे को जिस बल से आकर्षित करती है उस बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो आशा करते हैं गुरुत्वाकर्षण और गुरुत्वाकर्षण बल का डेफिनेशन अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मैं यही कहूँगा दोस्तों, यदि कोई भी टॉपिक आपको समझ में नहीं आता है तो केवल आपको एक ही कार्य करना है, और खासकर जो आपको डेफिनेशन समझ में नहीं आता है उसके लिए कि उसका नाम लिखना है यूट्यूब पर इंग्लिश में, और अंत में हमारे चैनल का नाम लिख देना है, आपको वो वीडियो मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। अदरवाइज यदि आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हो सके तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। अदरवाइज यदि आप class 11th में हो और class 11th का फिजिक्स केमिस्ट्री अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया जाएगा फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों का। उस लिंक पर क्लिक करके आप चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो को पढ़ सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।